आपको जानकी है सल्झ खगा थे भारत में हिस समय डिल्ली सल्तनत तराज ये अट ज़्ड वेलकम टो प्लुटस इस आज मैं आपसे साथ बात करने जा रहा हूं कि वावर हिंदुस्तान क्यों आया ऐसा क्या सट्र में सांसिस था जिसके वैसे उनको इंदोस्तान आना पड़ा बावर अपने आटो वैगराफी तुर्जी के बावरी जो की तुर्की भासा में लिखी गई थी उसमें लिखते हैं क्योंको बच्पन से इच्छा थी भारत आने का उनको पापा थे जिसको हम अब अगर बहुत अच्छे होते हैं आपको पता होना चाहिए बावर मात्र जब 11 साल के थे तो उनकी फादर की देश हो जाती है सैवाने खान उनके पीता को मार देता है लेटर वन बावर कैप्चर दे सिटी ऑफ सैवाने खान डाट इस समरकर्द बावर का ओरिजिनल प्लेश जो है वो फर्गना था बावर अपने पीता के हिसाब से तैमूर बंस रहे थे और मदर के लिनेस से बावर वाज फ्रॉम्दी मंगोलियन ट्राइब्स बावर में दोनों खून था तैमूरों का और मगल का भी आपको जाहने के असर्ज होगी जब सम्वलकर्द पीनों ने पराइब लिए वाज दिए पीग आप नो लैंड उसके बाद इनके दोस्ते सपोर्ट किया और बिदे हेल पॉप भी सा अलम स्माइल फस्ट परसिया फीवाज एबल टूट टूट सेवानी खान ऑप समर्कर्ण बटू पता चला जब राज जबसी एक त्रब्डे जा रहे परसिया फारस्ता उनके अधीन राज्य करना परेगा तो डिसाइड किये कि नहीं वो समर्कर्ण का राजा नहीं बनेंगे और फिर उनको एक मौत्वा मिला काबूल में जहां पर उनके एक अंकल रहा करते थे उनकी कोई संतान नहीं थी उन्होंने उनके बेटी से साधी किया अफिरो राजा बन गे काबूई के और पंदर से पांच से चे के बाद बावर इंदिया तरफ रूप करते और अगले 15 वर्सों तक धीरे-दीरे करके पंजाब में लहौर में सिंभ में क्लाई बार एक प्लरेंगे आपकी ब्रीफ एस्टोरी थी पावर को इंडिया तरफ रुप करने की क्योंकि पंदर से पांच से के आसपास बावर जो था और काबूल या याने की अपना अनिस्तान का पहले से रूजर बढ़ कुके थे अब मोटा था इंडिया में वैसा चीजे चल रहे थी आपको जान से बावर जो है इंडिया तरफ आ रहा है दिल्ली सल्तनत जो थी इसमें और रूल हो रही थी इब्राहीम खान लोदी इब्राहीम खान बहुत ही क्रॉप्ट और और्थोडस्ट टाइक के इसान था वह अपने अंकल और ऑफिस्टेल को बहुत इंसल्ट किया करता था अपने दरबार में उनकी एक अंकल थे आलम खानोदी और दूसरी ग्रवर्नर थे पंजाब में दौलक खानोदी दोनों इनसे खुस नहीं थे और कहा जाता है कि राना संग्रा जो थे जो आपके मेबार चित्तोर के राधा थे वो भी इनसे क्रंस्टेंटली फाइट कर रहे थे प् कि लोदी मर जाएगा और सारा राज जो है यह तीनों करेंगे पर ऐसा हुआ नहीं जैसी बावर आए पर मॉपरीजु यह तो आप सापोर्टी जो है यह यह संगल फार तो बोलते हैं जिसके हम पर होते हैं जबर Sounds वह सेन बावरा की बावर ये स्योनय को मिल Mahar को दिख लेते हैं और ड्भाएम लोधी को को बैटल फिल्ड पे मारते हों लेते हैं कैसे बावर में बहुत अच्छी तरीके था और टुमन जिसे हम रूमी मेथद अव वारफेर यूज किया था मतलब रूमी जो तरीके का जो लडाई होता है वो यह पर्शियन से सिखेते इस रूमी मेथद में क्या होता है इस रूमी म यह प्रण्य ओर आठोर नो क्या होता था पाट था शाड़ाए प्रूमी में क्या होता था यूम तुसी बावर मेज पावर यूज की अप दूमी में उस रूमीक धावर भावर में ते इस से मिदिक अंड संची प्राइज के मार्शी के इसे ब्लाज कन गड़ें में ऐन को और बावर इंडिया में अपना डुड़ बावर इंडिया अपना डुड़ बस आलेवे तो सबसे पहले बावर कहारते हैं। बावर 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 अगेल बावर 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 के अंदर ही मतलब बावर इंडिया में रूल किया 1526 से 1530 के विच में इन चार सालों में उन्होंने चार बरी लरायां लरी हैं अब फिर उसके बाद उनकी खुब डेत होगा दिया बहुत ही बड़ी अशंबर की बात है रहा जाता है और वह अपने राइटिंग में लिखते हैं कि उनके जो बेटा था हुमायू सबसे प्रिये बेटा और दूसरा था कामरान हुमायू जो है बीमार पड़ जाते हैं और बावर जो है हिमायू को अच्छे बनाने के लिए स्व तुमधन कैसे पावरफल हुआ और रफ całि इतना पावरफुल ठाक कि हुमायू को सिरसा सूरी हरा दिया इसको हम डिटियल में अगले वीडियो में समझेगा इस वीडियो में आप तो फिर से आइन बताता हूँ मैं कि आखित बावर इंडिया क्यों आया दो- clamps देंगि पहल अबिलिटी थे वो अपने राज फर्गाना समक्रांद में रूल नहीं कर पारे थे थे थर्ड रिजन है इंडिया में इस्टेवल गौर्फूर्मेंट नहीं थी कोई भी राज इंडिया में इस्टेवल ही नहीं था देली सल्तनक्री रूलर है सितंदर लोधि इसके बाद इर्गाहिम लोधी उतनी पावर्फूल नहीं थे थे महामूद लोधि उनको पसंद नहीं करते थे राना संगराज और I hope you understood this video, in the tomorrow video we will discuss about the topic on whom are you or CSR soon, okay, all right.